श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत आज के इस एपिसोड में। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा एपिसोड है, इस एपिसोड के अंदर हमने vastu की एक केस स्टडी ली है। हमें एक WhatsApp आया था, उस पर उन्होंने अपना एक मैप भेजा था हमारे एक व्यूअर्स ने, और उन्होंने हमें बताया था कि सर जी हमारे घर के अंदर ऐसी कुछ परेशानियां रहती है कि ये कोई कारण हमारे vastu का तो नहीं है। फ्रेंड्स, आज आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा ये जो हमारा एपिसोड है, क्योंकि यहाँ पे दो चीज यहाँ पे क्लियर हो रही है कि लाइफ के अंदर कोई भी प्रॉब्लम्स है तो शायद वो vastu से कनेक्टेड हो। यहाँ पे ये प्रूफ हुआ है जब हमने पूरा केस स्टडी किया। दूसरा कि हर बार एक सवाल होता है कि मकान का जो मकान होता है यानी जो घर होता है, vastu दोष उसमें रहने वाले को लगता है या जिसका मकान है उसको vastu दोष की असर होती है। तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पे ये क्लियर कहेंगे कि जिसने भी मकान बनाया हुआ है, अगर वो उस मकान को यूज नहीं कर रहा और उसने जो वो मकान रेंट पे दे रखा है, तो जो रेंट है, जो किराएदार है, उसको ही उस मकान के प्लस माइनस पॉइंट इफेक्ट करेंगे, यानी उसका लाभ नुकसान उसको ही प्राप्त होगा जो इंसान उस मकान में रह रहा है। तो ये केस स्टडी के अंदर ये भी एक निकल के आया है कि मकान किसी और ने बनाया था, वहां पे अभी और कोई रह रहा है और उनके जीवन के अंदर बहुत सारी समस्या है। तो उनकी जो सारी समस्या थी उसके हमने कुछ पॉइंट निकाले, तो पॉइंट इस तरह से निकल के आ रहे थे, उनके जुबानी से ही हमने ये पॉइंट निकाले हुए कि पैसा तो आ रहा है पर पानी तरह, पानी की तरह चला जा रहा है। यानी भावार्थ है कि उनके जीवन में धन तो आ रहा है पर धन कहाँ चला जा रहा है उनके पास हिसाब नहीं है। क्या वो धन कहीं नुकसान हो रहा है, बिजनेस के अंदर नुकसान हो रहा है, जॉब के अंदर नुकसान हो रहा है, पेमेंट कहीं फंस जा रही है, या फिर हेल्थ के पीछे नुकसान हो रहा है, या कोई ऐसी कानूनी प्रक्रिया है कि जहाँ पे बहुत सारा पैसा लग रहा है, या फिर दवा दारू में पैसा जा रहा है। तो हमने जब उनकी दूसरी बात सुनी तो पति पत्नी के बीच में हर दिन हो रहे झगड़े। तो फ्रेंड्स, ये बात हो ही सकती है ना, अगर पैसे का अभाव रहेगा तो घर के अंदर जो मेन पात्र है, जो घर के दो मेन शिलाएं है, पति और पत्नी, तो उसमें आपस में मन मुटाव रहेगा, क्योंकि पैसा कमा के लाने के बाद अगर घर अच्छी तरह नहीं चला पा रही स्त्री तो हमेशा टेंशन रहता है स्त्रियों को, क्योंकि वो इतना कुछ घर के लिए सेक्रीफाइस करती है तो भी पैसे की दिक्कत वो सहन नहीं कर पाती। तो ये भी उनकी एक कंप्लेन थी। दूसरी थी घर के सदस्य बार-बार बीमार हो रहे। तो फ्रेंड्स, जो पैसा पानी की तरह आ रहा था, मीन्स पैसा तो आ रहा था, पानी की तरह जा रहा था, तो यहाँ पे ये चीज हो गया कि उनका जो पैसा है वो बीमारियों के पीछे खर्च हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये उन खुद का मकान नहीं है, वो किराएदार है, मकान किसी और ने बनाया था, बट उन्होंने ये किराएदार के मकान पे जाके, किराए वाले मकान में जाके अपने जीवन के अंदर ये संघर्ष खड़े कर दिए। साथ ही साथ उनकी दो कंप्लेन और थी।
घर की महिलाओं की सेहत होती है बार बार खराब। घर में जो महिला है, खास फीमेल, उनकी घर की जो लेडीज है उनकी हेल्थ की डिस्टर्बेंस बहुत आती है, बार बार वो बीमार हो जाती है, तो उसके पीछे भी मेडिकल मेंटेनेंस में पैसा लग रहा है। और दूसरा है कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसकर हो गए हैं परेशान। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भी कोर्ट कचहरी के लिए ही उनकी प्रॉब्लम्स आ रही है। तो इंसान इतना तरह प्रॉब्लम्स में आ चुका है, तब उसने मेरा हमारा संपर्क किया। अब उसके संपर्क के बाद में हमने उनका मैप देखा है, तो मैप देखने के बाद हमने उसका एक ही निचोड़ निकाला है कि उनके घर के अंदर शुक्र ग्रह संबंधित समस्या फेस हो रही है, हेल्थ की इश्यू आ रही है, पति पत्नी के संबंध नहीं बन रहे, झगड़े हो रहे हैं और घर में पैसा पानी की तरह जा रहा है, कोर्ट कचहरी लगी है, तो शुक्र ग्रह। फिर हमने उनकी astrology चेक की तो उनके किसी एक सदस्य का शुक्र भी डिस्टर्ब था, यानी उसकी भी अशुभ असर थी। फिर हमने vastu पे और अध्ययन करने के बाद हमें पता चला कि उनके घर के अंदर जो मेन समस्या है, वैसे तो तीन चार समस्या थी, पर उनकी जो प्रॉब्लम्स है वो मेन समस्या वाली प्रॉब्लम्स है अग्निकोण की। अग्निकोण के अंदर एस्ट्रो vastu के हिसाब से शुक्र ग्रह का स्थान है और वहां पे शौचालय, वहां पे शौचालय आने से इनके जीवन में ये समस्या आ रही है। फ्रेंड्स देखिए, किराएदार है, घर किसी और ने बनाया, किराए वाले रह रहे हैं और अग्निकोण डिस्टर्ब है, और ये पांच समस्या जो उनके मुंह से वो बोल रहे थे, तो हमने ये तोड़ निकाला कि इनके घर के जो अग्नि में शौचालय है वही सबका कारक है। तो फिर हमने उनको ऐसी एक रेमेडी दिखाई है, आज वो रेमेडी मैं आपके साथ भी शेयर कर रहा हूँ। और जो, जो मेरे जो व्यूअर्स थे जिसने ये मुझे कंप्लेन की थी, अगर काश वो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उनको भी उस रेमेडी को किस तरह से यूज करना है यहाँ पे सब मैं क्लियर करके दिखा दूंगा। फ्रेंड्स, ये एक बहुत अच्छी केस स्टडी है और जो vastu consultant है, जो vastu के साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा ये केस है। किसी की प्रॉब्लम्स है पर हम उसको एक केस के नजरिए पे दे रहे हैं, क्योंकि उनकी प्रॉब्लम से ही हम औरों की प्रॉब्लम दूर कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स, अब सबसे पहले हम यहाँ पे आपको ले जाते हैं हमारे vastu ग्रिड पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये नॉर्थ होगी, east, south east and south, ये ग्रिड है vastu की। और उनकी ग्रिड जब हमने चेक की तो हमें उनकी इस ग्रिड पे शौचालय प्राप्त हुआ अग्निकोण के अंदर। तो फ्रेंड्स, ये जो शौचालय है उन्होंने यहाँ कंस्ट्रक्शन करवा रखा था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। तो जब हमने इनको देखा तो हमने उनकी प्रॉब्लम के साथ मैच किया। हमने भी बहुत कुछ इसमें काम किया था कि हमें प्रॉब्लम्स का एक्चुअली निवारण लाना था। तो हमने देखा और कोई ऐसा सिम्टम्स नहीं दिख रहे थे vastu के कि हम कह सकते कि भैया ये चेंज कर दीजिए, घर चेंज कर दीजिए, आप दूसरे घर पे चले जाइए। बट हमें ये अग्निकोण वाला बहुत ही इफेक्ट वाला लगा और उसका vastu जागृत हो चुका था, उसकी नेगेटिविटी जागृत हो चुकी थी। तो उन्होंने जो अग्निकोण में शौचालय बनाया है, यहाँ जाके वो पकड़ में आया।
अब, अब उनको हम रेमेडी के पार्ट पे ले जा रहे हैं, तो उनको अब यहाँ पे क्या-क्या करना है। फ्रेंड्स, ऐसा केस स्टडी अगर आपके हाथ में भी लग रही है तो आपको यहाँ पे क्या-क्या उपाय करना है। तो सबसे पहले आपको बहुत ही नॉर्मल उपाय बताना है जिससे उनको एक टेस्ट रेमेडी मिल जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये अग्निकोण का पूरा उनका शौचालय है, तो हम यहाँ, यहाँ बात करेंगे फ्रेंड्स। ये उनकी हो गई साउथ वॉल, ओके, ये साउथ वॉल हो गई उनकी, और ये हो गई इनकी ईस्ट वॉल। फॉर एग्जाम्पल यहां समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये साउथ और ईस्ट वॉल। तो यहां पे जो साउथ वॉल पे है तो वहां पे उनको क्या उपाय करना है फ्रेंड्स, बहुत ही सरल उपाय है। एक रेड कलर का बल्ब मार्केट से लाना है। मार्केट से कहीं से भी आप जाएंगे तो रेड कलर का एक बल्ब मिल जाएगा। यहाँ पे उनको ये रेड कलर का बल्ब अग्निकोण में कहीं पे फिट करना है, ये 24 घंटे जलता रहे। यहाँ का ये रहेगा कि ये रेड कलर का जो बल्ब है ये 24 घंटे जलता रहे अग्निकोण के अंदर। ये उपाय उनको खास करना है तो ही इसका इनको रिजल्ट प्राप्त होगा। क्योंकि यहाँ पे क्या है, जल तत्व ज्यादा हो गया है, शौचालय हो गया है, वहां पे एंटी एक्टिविटी हो रही है, वहां पे पानी गिर रहा है, अग्निकोण डिस्टर्ब, शुक्र वीनस डिस्टर्ब, वीनस डिस्टर्ब तो घर में लग्जरियस लाइफ चली जाएगी, कोर्ट कचहरी आ जाएगी, घर में बीमारी आएगी, खास करके फीमेल की बीमारी आएगी। तो ये कंसेप्ट में अगर रेड कलर का बल्ब वो लगा देंगे तो अति उत्तम रिजल्ट मिलेगा। ये आप रेड कलर का बल्ब आप दो जगह लगा सकते हो, अग्निकोण में भी लगा सकते हो, और दूसरा अगर आपको लगाना है रेड कलर का बल्ब तो आप इसको साउथ की वॉल पे भी लगा सकते हो किसी भी तरह। फ्रेंड्स, ये एक उपाय करना है, बहुत नॉमिनल उपाय है। और साथ ही यहाँ पे हमने उनको एक और उपाय सूचन किया है, अगर हो सके तो एक जलती हुई मोमबत्ती का एक फोटो मार्केट से लेके आए और ये फोटो साउथ की वॉल पे लगाना है, खास साउथ की वॉल पे ये जलती हुई मोमबत्ती का फोटो लगा दे। फ्रेंड्स, यहां पे आप देखना जो हम कहना चाहते हैं, ये, ये जलती हुई मोमबत्ती का फोटो साउथ की वॉल पे एक लगाना है इस तरह से। ये फोटो आपको मार्केट से प्राप्त हो जाएगा। अगर आपके पास कहीं से प्राप्त नहीं हो रहा तो आप हमारी संस्था को ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। ये इस तरह से एक वॉशेबल अनब्रेकेबल फोटो आएगा, ये फायर कैंडल आएगी। यहाँ के चिपकाने के लिए थोड़ा इसमें पूरा प्रोवाइड दे रखी है टू वे टेप। इसको आप आपके शौचालय के साउथ वॉल पे लगा सकते हो। वॉशेबल है, यानी इस पे पानी की कोई भी कहते हैं ना इफेक्ट नहीं होगी। तो एक रेड कलर कलर का बल्ब और दूसरा ये फोटो। तीसरा उपाय एक और अच्छा उपाय है, अगर वो करेंगे तो। हमने उनको सब उपाय दिखा रखे हैं और ये सब उनके बजट में होने वाले उपाय है। फ्रेंड्स, यहाँ पे यही फायदा है कि बजट वाला उपाय हम उनको बता रहे हैं, तो उनको क्या करना है, जब जब कभी भी आपके अग्निकोण के अंदर यानी फायर जोन के अंदर वाटर आ जाएगा तो वाटर और फायर दोनों के बीच में एक और एलिमेंट है, एयर एलिमेंट। तो एयर एलिमेंट कौन से कलर से प्रेजेंट होता है, तो ग्रीन कलर। तो आपको क्या करना है, ग्रीन कलर की एक वॉशेबल पेंट लाना है या फिर एक टेप लानी है और आपको आपके शौचालय को ब्लॉक करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे फ्लोरिंग से या थोड़ा ऊपर ग्रीन कलर की इस तरह से पूरी एक टेपिंग करवानी है। ये पूरा आपको इस तरह से इसको ब्लॉक करना है शौचालय को। तो यहाँ की जो नेगेटिविटी है वो और कोई एरिया में नहीं जाएगी, इसका भी एक vastu दोष निवारण हो जाएगा। बहुत ही सरल उपाय है। रेड कलर का एक बल्ब 24 घंटे ये जलता रहेगा। साथ में यहाँ पे आएगी एक मोमबत्ती का पिक, ये फायर कैंडल और ग्रीन कलर की ये टेप। ये टेप ग्रीन कलर की अगर लगा देंगे तो इसके सर्व vastu दोष का ये निवारण हो जाएगा। अब समझो कि ये रेंट का मकान है, यानी ये सब हम करवा सकते हैं, यहाँ पे बहुत कोई अधिक खर्चा नहीं हो रहा। बट जिसका खुद का घर है उसको अगर ये टेस्ट रेमेडी करवा चुके हैं, अब उनको उसकी स्ट्रॉन्ग रेमेडी में जाना है तो उसका भी हमारे पास एक प्रोविजन है। उसके लिए आपको एक बूस्टर मार्केट में से या फिर हमारे थ्रू आपको एक टॉयलेट प्रोटेक्टर मंगवाने हैं कॉपर के। इस तरह से ये दो टॉयलेट प्रोटेक्टर आएंगे। ये दो टॉयलेट प्रोटेक्टर के साथ में आपको दो क्लैंप दिए जाएंगे। ये आपको मिल सकते हैं टॉयलेट प्रोटेक्टर के एक सेट यानी दो पीस और एक क्लैंप। इस तरह से ये आपको मार्केट में से या हमारे पास से आपको प्राप्त हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अब आपको इसका क्या यूज करना है, तो इसका भी यूज पूरा मैं आपको दिखा दूं। इस तरह से ये पूरा सेटिंग सेट आएगा। ये थोड़ी परमानेंट एंड इफेक्टिव शीघ्र फल देने वाली रेमेडी है, वो टेस्ट रेमेडी है। जैसा आपका बजट, अगर वो रेमेडी भी करवा लोगे तो इफेक्ट आने वाली है, ये रेमेडी भी करवाओगे तो इफेक्ट आने वाली है। अब आपको इसके लिए थोड़ा विस्तार से समझाने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे आपको एक फोटो दिख रहा है, ये एक शौचालय की फोटो है। इस फोटो के जो शौचालय का द्वार है, ये देखिए यहाँ पे शौचालय बना हुआ है। तो ये द्वार के दोनों तरफ ये प्रोटेक्टर आपको यूज करना है।
दोनों तरफ, एक यहाँ पे यूज हो जाएगा और एक यहाँ पे हो जाएगा। ओके, इस तरह से, या फिर ऊपर भी अगर आपके पास स्पेस है तो यहाँ पे भी आप लगा सकते हो। फ्रेंड्स, ये क्या करेगा कि आपके घर से ब्रह्मस्थान से जो एनर्जी मैनिफेस्ट हो रही है वो अग्निकोण की तरफ बढ़ रही है, पर वहां पे ये शौचालय होने से वो डिस्टर्ब हो रही है, वहां पे नेगेटिविटी का स्रोत बढ़ रहा है। तो ये वन टाइम ऑफ ब्रिज, जैसे पुल होता है ना, पुल ब्रिज, एक गांव में से दूसरे गांव में जाते हैं तो बीच में एक नहर होती है, नहर को क्रॉस करने के लिए ये ब्रिज के समान एनर्जी को ट्रांसफर करेगा वहां के अग्निकोण तक। तो ये दो कॉपर की मात्रा इधर बढ़ा देंगे अग्निकोण के अंदर, तो सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा और बहुत ही उत्तम रेमेडी है। तुरंत इस शौचालय की नेगेटिव इफेक्ट कंट्रोल हो जाएगी। इसी तरह अगर आपकी कंस्ट्रक्शन अभी चल रही है तो आप क्या कर सकते हो, तो आपको ये फ्लोर में डलवा सकते हो, टॉयलेट के बाहर आप फ्लोर में दो बूस्टर इस तरह से डलवा सकते हो। ये दो फ्लोर में टॉयलेट के बाहर बूस्टर आ जाएंगे, जिससे वहां की भी नेगेटिविटी सोल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स, आप अगर ग्राउंड फ्लोर में रह रहे हो तो इसको क्या कर सकते हो, आप स्ट्रेट भी डाल सकते हो, यूं खड़ा, जिस तरह से यहां पे हमने खड़ा दिखा रखा है क्रिस्टल वाला भाग, तो इसको इधर भी इंसर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको ये छोटी-छोटी बात इसलिए बता रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। इस तरह से यूं बाहर की तरफ दोनों तरफ एक एक रख सकते हो ड्रिलिंग करवा के। फ्रेंड्स, ये क्रिस्टल का आएगा, कॉपर कंटेंट में आएगा, अंदर मिनरल्स है, हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है। एक बार ट्राई कर लेना, हंड्रेड परसेंट फायदा होगा। Thank you friends. Har Har Mahadev, हर हर महादेव, हर।